हमें महामरित्वी जाह मंत्र के बारे में बात करोगे बिल्कुल क्यों नहीं क्या यहा है महामरित्वीन जाय मंत्र कि जिन्दगी में आप एक बार कहना चाहोगे मंत्र मैं एक message pass on भी करना चाता हूँ लोगों को तो with this platform I can do that जब भी किसी की घर में hospital में कोई accident हो गया लोग महा मृत्यू जाई मंत्र का जाब सुरू कर दोते हैं क्योंकि लोगों को लगता है कि एक healing मंत्र है इससे कुछ अगर लोगों को लगता है death को conquer कर सकता है महा मृत्यू जाई मंत्र का जाब करेंगे तो बगवान मृत्यू हमारी होने नहीं देंगे बचा लेंगे हमें reality यह नहीं है महा मृत्यू जाई मंत्र आपके कर्म के लिए है अब अगर किसी का accident हुआ है आपके घर में और अगर वो कौमा में है उसके सारे senses तो बंद हो चुके है लेकिन तब भी उसकी life जिन्दा है क्योंकि कुछ कर्म ऐसे हैं जिसके बल बूत पे वो जिन्दा है अभी अगर आप उस सण महाम रितुन जाई मंत्र का बहार जाब कर रहे हूँ महाम रितुन जाई मंत्र कर्म को खतम कर देता है और अगर कुछ कर्म की वज़ा से केवल वो जिन्दा है और अगर आपने महाम रितुन जाई मंत्र का जाब किया तो वो नहीं रहेंगे जिन्दा, वो मर जाएंगे महामरत्युन्जा is not to conquer the death महामरत्युन्जा is a कार्मिक मंत्र दिखाया जाता है हमें स्टोरीज में मारके अंडिया का ये मंत्र है मारके अंडिया जो रिसी थे अब जानते हैं उनके बारे में उन्होंने इस मंत्र को initiate किया था, उनके द्वारा ही मंत्र आया था तो वहाँ ये दिखाया जाता है कि मारके अंडिया को पता चल जाता है कि अब मेरी मृत्यू होने वाली है तो वो महादेव के पास बैठते हैं, सिवलिंग के पास बैठते हैं और महामरित्यू जाय मंत्र का जाप शुरू कर देता है फिर यम्राज आता है उन्हें लेने के लिए यम्राज कहता है तुम्हारा टाइम आ चुका है चलो तो वो सिवलिंग को हग कर लेते हैं महादेव आते हैं और यम्राज को kick out कर देता है अब ये पूरी स्टूरी को मैं योगिक प्रोस्पेक्टीव से सम्झाता हूँ यम, यमराज का मतलब यम यानि की वो नहीं जो आपकी मृत्यू करता है यम का मतलब रिस्ट्रेजनर इंगलिस में अगर हम संस्कृत में देखे तो यम का मतलब रिस्ट्रेजनर होता है यानि कि आपके पुराने जनम अब वो पूरे कर्म को इस life के अंडर आपको एक period में दिये जाते है कि भाई अब 80 साल की life है तुम्हारी 80 साल में तुम्हें ये कर्म को जेलना है अगर वो चाहते तो तुम्हें एक साथ सारे कर्म दे देते बाई एक ही दिन तुम्हें जीना एक दिन में तुम्हारे सारे कर्म का जो तुम्हें जो भी तुम्हें क्या था उसका तुम्हें रियक्ट जो भी होगा आगामी कर्म हो तुम्हें महसूस करना है तुम्हें उसको जीना है तो तुम्हें एक ही दिन में जीलो लेकिन अगर 75 पे death हो जाएगी वो कहां से आया तो वो यम्राज जो है ना वो आपको restrain करते हैं कि 75 years की तुमारे इतने कर्म है 75 years तक तुमारे कर्म खतम हो जाएगी जैसे कर्म खतम हो जाएगी आप कार्मिक boundary के परे चले जाते हो वहाँ पर काल भेरव खड़े होते हैं और काल भेरव की मृत्यू नहीं करते है वो बस आपको कर्म का एक boundary बना के देता है इसी वज़ा से हम यह कहते है कि जब भी आपकी मृत्यू होगी तो यमराज आजाएंगे यह नहीं है कि वो आपको लेने के लिए आएंगे यमराज आजाएंगे यानि कि आपके कर्म खतम हो गए, अब इस जनम के सारे कर्म को वो लेंगे, और अगले जनम में आपको देंगे, यही चीज ही चीज को इस स्टोरी में बताया गया है, जब मार्केंड या महामृत्यूर। महा मृत्यून Movini Manta का जाप कर रहे थे यमराज करम को represent करते हैं और महादेः जाप करते हैं और करम को पूर ठे gleich में करम करकते हैं तो यहां पर चीज़ समझाएगे की लिए मृत्यून जाप करने से यम यानिकी आपके पूरी लाइफ रिवाइन्ड होती है वो चीज नहीं होती है इसी वजासे लोग मनी काणने का घाट जाता है क्योंकि वहांके जो सेत्र पाल है वो काल भहएरव है तो का जाता है कि वहां जाकर अगर किसी के मृत्यू होती है । लगा कि अब बूड़े हो चुके हैं तो वो चले जाते हैं कासी में रहने लगते हैं कि वहाँ उस धर्ती पर हम मरेंगे कि काल भेरव की धर्ती है तो वो चीज हमें फेस नहीं करनी पड़ती है हमारी पूरी लाइफ हमारे सामने नहीं आती है so that is the power of महामरत्यून जाई मंतरा महामरत्यून जाई मंतरा का जाप करने से वो मरते समय जो दुख और पीड़ा है वो आपके पास नहीं आती है और आपके जो ये कर्म है जिसकी वज़ा से आपको ये सब फेस करना पड़ता है वो दिरे-दिरे कम होने लगता है अब 23 साल के हो अब हर दिन महामरतिय उन्जे मंतर का जाप कर रहो है क्या बदलावा है आपकी जिंदगी में इजी होगे लाइफ जैसे मैंने कहा जब आपके कर्मा आपके साथ घुमते रहते हैं खराब चीजे तो आपकी लाइफ में अपस और डाउन्स होता है अब अच्छी जिंदगी चल रही है अचानक से हम फिर से कुछ ऐसा हो जाता है कि बहुत सारी चीजे गलत होने लगते है क कुछ-कुछ लोग अमीर होंगे लेकिन तब भी डिप्रेस्ट हो जाएंगे तो यह सब कुछ आपके कर्म की वजह से होता है I am a firm believer of karma तो महामृत्युन जाही मंत्र ने मेरी लाइफ को इतना एज़ी बना दिया है कि मेरी लाइफ अब स्टेबल है अब अगर कोई नेगेट अब तो मुमेंट तो वह ताकत मुझे मिलती है महामृत्युन जाही मंत्र से मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ पर जब मैंने इस मंतर का जाप स्टार्ट की अपनी लाइफ में एक महिने के अंदर मेरा ब्रेक अप हो गया शायद उस इनसान की जरूरत नहीं थी लाइफ के इस फेज में यही है ना आपके जिस वजा से आपके करमा बिल्डप होने वाले यू नेवर नो क्या होगा क्या नहीं होगा लोगों के दस-दस साल के रिलेशन के बाद भी डिवोर्स हो जाता है वाई जैसे हमने शुरुआत में बात करी कि एनरजी इस मैच होती है में भी कुछ ऐसी चीज होने वाली होगी जिससे आपके करमा ऐसे बिल्ड होंगे ऐसे बिल्ड होंगे कि आपका जो संचीत वेर हाउस है जो आपका वो भर जाएगा पूरा और अगले जनम में आपको बड़ी पीड़ा होगी तो वो चीज़ से आपको महामरतु जाई मंतर ने बचा लिया तो बहुत बदलाव होए हैं लोग हट जाते हैं आपकी लाइफ से बि मूल मंतर यानि की मंतर आप कर रहे हो तो आपको यह पता होना चाहिए कि कौन से रिसी से यह मंतर आया है किस पर्टिकुलर रिजन की वज़ा से जैसे हमने कहा कि कर्म का मंतर है लोगों को लगता है हिलिंग का मंतर है तो कार्मिक कार्मिक चीजों का मूल मंतर कोई है तो मह आजसिक प्रॉब्लम है और उसको solve करने के लिए लोग तामसिक मंतर का यूज करेंगे कभी काम नहीं करेंगे तो इसी वज़ा से गुरू की जरूरत होती है गुरू को पता है कि आपकी प्रॉब्लम क्या है और आपको किस नेचर किस गूण का मंतर देना है इस तीन गूण प क्योंकि वो आपके जो कर्म है खराब कर्म उसको हटाने का काम करता है तो उसमें तामसिक गूण है इस वज़ा से यह हाड काम वो कर पा रहा है at the same time it is also सात्विक मंतर क्योंकि यह आपको स्टेबल कर रहा है ठीक है तो इस प्रकाश से तामसिक सात्विक राजसिक मंतर होता और वही problem solve करता है जो गूण की problem होती है और राजसिक मंतर का एग्जामपल राजसिक मंतर का मुझे general मंतर में से तो कोई idea नहीं है लेकिन कुछ-कुछ ऐसे बीज मंतर है जो राजसिक है जैसे अगर हम बात करे हमारे चक्रों की बात करते तो चक्रों में अगर हम मुलाधा और स्वादिस्थाना की बात करेंगे, तो उसके यू बीज मंत्रे विशु की निद्स नहीं कर पाएगा कि कौन से गून के मंत्र है।